गणपति बप्पा मोरिया तो हाई फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल जिसका नाम है दिव्या गोवन रेसिपी और आप लोग कैसे हैं आई होब आप लोग अच्छे ही होंगे और मेरी रेसिपी ट्राइ करते हैं ना फ्रेंड्स तो ट्राइ करते हैं तो कमेंट करके बताए कि मेरे रेसिपी कैसी बनती है और जो कोई पहली बार मेरा वीडियो देख रहा है प्लीज प्लीज लाइक कीजे और सिस्क्राइब कीजे मेरे चैनल को और मुझे सपोर्ट कीजे तो आप लोग देख सकते हैं मैं क्या दिका रही हूँ मैंने आलू लिये हैं मैं आलू की सबजे बना रही हूँ आज और वो भी होटेल में मिलती हैं वैसी रेस्टोन में मिलती हैं वैसी टाइप की बना रही हूँ तो देखे मैंने आलू लिये थे चार जो वबाल के लिए थे हैं वबाल के लिए के मैंने अभी इसको और इसको इसे कट किये हूँ और यह तेल लिया है और हल्दी पावडर जीरा पावडर और यह उमरी मोरी तो अभी चलिए शुरू कर देते हैं अभी गैस को में कर दूंगी आपको दिखाती हूँ तो देखे फ्रेंट्स अभी कड़ाई मैंने रख दी हैं और मैं इसके अंदर अभी टेल डालूंगी एग मैंने कटोरी तेल दिया है और तेल ज़्यादा ही लगेगा थोड़ा क्यूंकि हम तेल में यह सबजी बनाएंगे रस्टोन स्टाइल में नहीं तो होटेल स्टाइल मे इसके लिए इसके अंदर पानी नई जाएगा सिर्फ टेल जाएगा अब इसके अंदर में यह मोरी ळाल रही है और इसके बाद मैं इसके अंदर के हरी मेंश मदलोंगी बढ़ा दजकर रखती हुँ, यह तो मुह पे आके गिरेगा इसमें और अभी मैं इसके अंदर एक लेसून डालूँगी तेल इसको ज्यादा ही लगता है क्योंकि यह रेस्टोरंट स्टाइल की सबजी है अलू की सबजी तो इसमें हम गर्पे बनाते हैं तो थोड़ा पानी भी यूज़ कर देते हैं तो इसमें पानी नहीं जाएगा सिर्फ तेल में ही बनाएंगे हम सबजी तो लगनी चाहिए ना रेस्टोरंट स्टाइल सबजी तो अब इसके अंदर में अधरक भी डालूंगी और अच्छे से मिक्स करके लेंगे हम अधरक को थोड़ा थोड़ा पकाएंगे देखें नहीं कर दूंगी मिक्स और प्लीज फ्रेंड सपोर्ट करना मेरा साथ कभी मत छोड़ना और इसे मुझे प्यार करते रहना लाइक भी नहीं करते हो तो चलता है अभी अल्दी पाड़ा थोड़ा डालूंगी इसके अंदर पसंद आए तो देख लेना मेरी वीडियो नहीं आए तो मत देखिए और पहली बार जो कोई देख रहा है ओ ब्लीज ब्लीज सस्क्राइब कीज़े अभी मैं इसके अंदर देखिए और मैंने जो तेल लिया है न वो कोकोनट ओइल है क्योंकि कोकोनट ओइल हमारी सेयर के लिए अच्छा होता है इसलिए अब जो घर में यूज करते हो वही तेल लिजे रिफैन ओइल पिर जैमीनी मैं ज्यादा तर जैमीनी यूज करती हूं और आज मैंने कोकोनट ओइल लिया है सबजी के लिए खास तो अभी इसके अंदर मैं अभी प्यास डालूंगी हमारे और यह सिंपल से सबजी है पठाफ़ट बन जाती है तो अभी प्यास को भी मैं मिस्स करके लूंगी और प्यास को भी मैं लाल कलर होने तक पकाऊंगी प तोड़ा इसमें नमक एड़ कर दूँगी तो जल्दी प्यास हमारे पख जाएंगे इसलिए देखें अभी मैं सब मिक्स कर दूँगी और पांच मिनीद के लिए इसको दखकर रखती हूं और बाद मैं आपको दिखाती हूं तो देखें फ्रेंड्स अभी प्यास हमारे पख चुका है यह देखें लाल कलर का हो चुका है अभी इसके अंदर में यह आलू एड़ कर दूँगी और मिक्स कर दिलूँगी आलू को सब कि मैं फ्रेंब बन जाती है तो अभी मैं थोड़ा चा कर दूँगी पेहले मैं ने डाला रूआ है तो अभी थोड़ा चा नमग एड़ कर दूँगी और इसको मैं अभी पंच मिनित के ले से ही तो और सब स्गी रेड्य हो जाए गी सब्जी रखते हैं और भी बार में आपको रिखाती हूं तो चले फ्रेंड्स अभी देखते हैं तो देखे फ्रेंड्स अगारी सब्जी रेडी हो चुकी है अब यह रेडियो हो चीकी है सब्जी आप पराटे के साथ खाईए राइस के साथ खाईए बहुत टेस्टी बनती है और यह टेस्टी बनी है तो प्रीज फ्रेंड लाइक कीजे कमेंड कीजे शेर कीजे और सस्क्राइब कीजे मेरे चैनल को तो अभी मैं गैस को कर देती हूं बन और आपको दिछाती हूं तो देखें फ्रेंद्स सभी सब्जी बन के रेडियो कुचिके हैं और तर दिक रही है ना होट वा टेल में रेस्टोरेंस स्टैल में आप जाते हो तो मांगते हैं हैं यह ओटल में बटत कि सब्जी शुकी नेकिये लाइक कीजिए कीजे मेरे चैनल को जो कुई पहली बार देख रहा हैं तो ट्राइप कीजिए और कमेंग कर के बताए चैनल को जो सबगा को बाई बाई प्रेंड टेकेरा और लाइक कीजे मेरे चैनल को और मिल और बने scree़ी देख और